हेलो बच्चों, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 6 के चैप्टर नंबर 10 को। और यहाँ हम लोग इस चैप्टर को कैसे पढ़ने वाले हैं, तो NCERT बुक से पढ़ने वाले हैं। हर एक लाइन को पढ़ेंगे और उससे जो भी क्वेश्चन आंसर बनते जा रहे हैं उन सबको हम लोग पढ़ते चलेंगे। तो बच्चा लोग, चैप्टर का क्या नाम है? चैप्टर का नाम है motion and measurement of distance. तो motion का मतलब क्या होता है बच्चों? इसका मतलब होता है गति, और डिस्टेंस मतलब क्या होता है? दूरी होता है। तो यहाँ पर गति, दूरी, समय, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में पूरा विस्तार से बताया गया है, जो कक्षा 6 के लिए हमें ज़रूरत है। तो चलो देखें क्या-क्या बातें बताई गई हैं। There was a general discussion among the children in Paheli and Boojho's class about the place they had visited during the summer vacation. तो यहाँ पर पहेली और बूझो, इनके तो तुम जानते ही हो, इनके क्लास में जो बच्चे हैं वे आपस में डिस्कस कर रहे हैं समर वेकेशन में उन लोग, वे लोग कहीं घूमने गए थे उसके बारे में। Some, someone had gone to their native village by a train. उनमें से कुछ बच्चे कहाँ गए थे? अपने नेटिव विलेज यानी कि गांव गए थे। किसके द्वारा? ट्रेन के द्वारा। Then a bus and finally a bullock cart, यानी कि पहले तो ट्रेन से गए, उसके बाद उसने, उन्होंने बस का यूज़ किया और उसके बाद बैलगाड़ी का यूज़ किया। One student had travelled by an aeroplane. तो एक बच्चा था उनमें, उस, वो एरोप्लेन से भी वो इसने ट्रैवल किया, यात्रा किया। Another spent many days of his holidays going on fishing trips in his uncle's boat. उसमें से कोई एक बच्चा था जो अपने अंकल के बोट के द्वारा जो, अ, फिशिंग ट्रिप पर गया हुआ था। तो ये देखो, ये सारे लोग देखोगे कि ये कुछ ना कुछ यात्रा कर रहे थे, कहीं एक जगह से दूसरे जगह जा रहे थे। The teacher then asked them to read newspaper articles that mentioned about small wheeled vehicles that moved on the soil of Mars and conducted experiments. These vehicles were taken by spacecraft all the way to Mars. तो यहाँ पर एक आर्टिकल को पढ़ने के लिए उनका टीचर बोलता है, जो कि मार्स पर जो व्हीकल गया था, जो कि वहाँ पर वह भी क्या कर रहा था, वह भी वहाँ पर चल रहा था, कुछ दूरी तय कर रहा था। मीनवाइल मतलब इसी के बीच, Paheli had been reading stories about ancient Indian, Indian India and wanted to know how people travelled from one place to another in earlier times. तो यहाँ पर जो भी बातें तुम देख रहे हो ये बताया जा रहा है कि एक जगह से दूसरे जगह कोई जा रहा है, उसी के बारे में, उसी के बारे में ये सारा पैराग्राफ में तुम्हें बताया गया है।
और उसी को हम लोग यहाँ पर पूरा डिटेल में पढ़ने वाले। तो यहाँ से कोई खास क्वेश्चन आया बच्चों? नहीं, कोई खास क्वेश्चन नहीं आया। स्टोरी, स्टोरी ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो यहाँ पर अब ट्रांसपोर्ट के बारे में बताया जाए तो ट्रांसपोर्ट क्या है? ट्रांसपोर्ट वह चीज़ है जिसके द्वारा एक जगह से दूसरे जगह हम लोग यात्रा करते हैं। Long ago people did not have any means of transport. They used to move only on foot and carry goods on their back. तो यहाँ से तुम्हें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बहुत पहले प्राचीन समय में लोग ट्रांसपोर्ट के लिए किस चीज़ का यूज़ करते थे? तो आंसर है वो किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करते थे, बल्कि वो सिर्फ अपने कदमों का यूज करते थे, यानी पैदल चलते थे। और उनका जो सामान, गुड्स मतलब होता है सामान बच्चों, गुड मतलब होता है अच्छा, लेकिन एस लगाने पे हो जाता है गुड्स, जिसको बोलते हैं सामान। तो वे सामान को कैरी करते थे अपने पीठ पर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तुमसे पूछेगा तो तुम आंसर कर देना कि पहले लोगों के पास ट्रांसपोर्ट का कोई साधन नहीं था, वे पैदल चलते थे और अपने सामान को पीठ पर लाद के चलते थे। Later on they began to use animals for transportation. और उसके बाद किस चीज़ का यूज़ होने लगा? तो उसके बाद एनिमल्स का यूज़ होने लगा। और आज भी देखोगे कि एनिमल्स का यूज़ हम लोग ट्रांसपोर्टेशन के लिए गांव देहातों में करते हैं। For transport through water routes boat were used from ancient times. तो देखोगे पानी में ट्रांसपोर्ट के लिए बोट्स का यूज होता था। तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि एंशिएंट टाइम यानी प्राचीन समय से ही पानी वाले रास्ते में ट्रांसपोर्ट का क्या साधन था? तो आंसर है बोट्स, ठीक है, बोट्स मतलब नाव हो गया। To begin with, boats were simple logs of wood in which a hollow cavity could be made. तो शुरुआत में क्या था, जो बोट्स थे वो सिंपल लॉग्स ऑफ वुड होते थे। वुड्स के लॉग मतलब क्या हो गया कि इस तरीके का, ये देखो यही है वुड का लॉग, ठीक है ना, और यही इसी का यूज़ किया जाता था। और उसमें क्या किया जाता था, बीच में उसको हॉलो कैविटी बना दिया जाता था, मतलब इसको बीच में क्या किया जाता था, हॉलो कर दिया जाता था। और इस प्रकार से बोट्स बनाए गए। लेकिन आजकल तुम देख रहे हो कितने तरीके के बोट्स हम देख सकते हैं विभिन्न डिज़ाइनों के। लेटर यानी कि बाद में, people learn to put together different pieces of wood and give shape to the boats. और बाद में लोगों ने लकड़ी का ही यूज़ किया और उसको अलग-अलग शेप दे करके बोट को बनाना शुरू किया। These shapes Imitated the shapes of animals living in water. तो यहाँ देखो इमिटेट मतलब क्या होता है बच्चों, इमिटेट मतलब उसके ही जैसा छद्मावरण देना। जैसे कि बोट का जो, अ, शेप है उसको जो एनिमल्स जल में रहते थे उसी के जैसा शेप देने का कोशिश किया गया, ठीक है ना। Recall our discussion of this streamlined shape of fish in chapter 8 and 9। तो फिश का यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि फिश का जो तुम्हारा शेप होता है वो कैसा होता है, तो स्ट्रीमलाइंड होता है। अब ये स्ट्रीमलाइंड क्या हो गया, देखो आगे से इसका शेप क्या होगा, नुकीला होगा और बीच में मोटा होगा, तो यही होता है स्ट्रीमलाइंड। तो ऐसा क्यों होता होगा, ताकि ये जो वाटर का करंट है इसको ये क्या कर सके, आगे की ओर आसानी से बढ़ सके, इसी को कहते हैं स्ट्रीमलाइंड शेप। तो स्ट्रीमलाइंड शेप किसका होता है, फिश का होता है। इन्वेंशन, तो बोट का भी देखोगे, ये जो बोट आजकल तुम देखोगे बोट इस प्रकार से बोट देखोगे तो उसका भी यहाँ पर देखोगे क्या होगा, सामने में ये नुकीला होगा ताकि ये पानी के धार को क्या कर सके, काट सके और आगे की ओर बढ़ सके। Inventions of the wheel made a great change in modes of transport. तो यहाँ पर देखोगे किस चीज़ का इन्वेंशन ने ट्रांसपोर्ट के मोड को ही चेंज करके रख दिया, तो उसको हम लोग बोलते हैं इन्वेंशन ऑफ व्हील। व्हील मतलब क्या हो गया, चक्का का खोज, यानी कि व्हील जानते हो ना बच्चा लोग, ये देखो यही है व्हील। तो व्हील का जो खोज हुआ उसने ट्रांसपोर्ट के दिशा में एकदम क्रांतिकारी प्रभाव लाया। The design of the wheel was improved over thousands of year. तो अब ये जो आजकल हम लोग व्हील यूज़ कर रहे हैं, क्या प्रारंभ में वैसा ही व्हील था, वैसा ही चक्का था? तो आंसर है नहीं। इसका जो डिज़ाइन है वह क्या हुआ, बहुत इम्प्रूव हुआ है हजारों वर्षों के दौरान। आज तुम, हाँ, तुम देखोगे कि आज जो बाइक होते हैं, पहले, अ, उसमें स्टील का देखते थे कि रिम होता था, आज देख रहे हो अलॉय व्हील है, तो वो भी क्या एक ट्रांसफॉर्मेशन है जो कि धीरे धीरे चेंज होते जा रहा है। Animals were used to pull carts that moved on wheels. तो इसमें शुरुआत में भी देखोगे और आजकल भी तुम देख सकते हो कि ये जो व्हील्स है, व्हील्स से लगे हुए कार्ट्स हैं, बैलगाड़ी है, उसमें एनिमल्स का यूज किया जाता था उसको पुल करने के लिए, खींचने के लिए। Until the beginning of the 19th century, people still dependent on animals, boats and ships to transport them from place to place. तो देखो यानी कि 19वीं शताब्दी के पहले तक लोग सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंडेंट थे? एनिमल्स पर डिपेंडेंट थे, बोट्स पर। बोट्स और सिर्फ शिप जो हैं वो अभी बहुत पहले से प्रचलित हैं। The invention of steam engine led to the development of new means of transport. तो यहाँ देखोगे इसके बाद आया स्टीम इंजन, यानी कि ये जो स्टीम, स्टीम मतलब क्या होता है बच्चों? भाप होता है, और इंजन तो भाप इंजन का जब शुरुआत हो, भाप इंजन को जब प्रचलन में आया तब जो new transport of, new means of transport है उसका शुरुआत हुआ। फिर देख सकते हो रेल रोड्स हो गया, were made for steam engine. तो पहले रेलवे में स्टीम इंजन का ही यूज़ होता था। आज देखोगे कि रेलवे में तुम्हारा डीजल इंजन यूज़ होता है, फिर तुम्हारा इसी के साथ तुम्हारा अब तो जितने भी इंजन आ रहे हैं वो किससे चल रहे हैं? इलेक्ट्रिक इंजन का यूज़ हो रहा है, मैक्सिमम तो इलेक्ट्रिक इंजन चल रहा है। लेकिन पहले कोयला से चलता था ये इंजन, कोयला का उपयोग करके स्टीम इंजन चलता था पहले के ज़माने में। ड्राइवन कैरेजेस एंड वैगन्स, तो ये बहुत सारा वैगन्स उसमें लगे होते हैं जिससे कि सामान को ढोया जाता है। फिर लेटर केम, तो यहाँ देख सकते हो ये एरोप्लेन देख सकते हो, बाईसाइकिल देख सकते हो जिसमें क्या है, व्हील लगा हुआ है। यहाँ भी देख सकते हो बुलक कार्ट है जिसमें व्हील लगा हुआ है, एनिमल से खींचा जा रहा है। और आज तो तुम देख ही रहो रेलवेज है। फिर यहाँ पर क्या है तुम्हारा, बस है, कार है, मोटरसाइकिल है। तो तुमसे पूछेगा write down some means of transport, तो तुम इसका आंसर दे सकते हो। ये सारे नाम तुम यहाँ पर अभी लिख सकते हो। Automobile such as motor cars, trucks and buses. तो यहाँ जान लो बच्चों, तुम्हें यदि नहीं पता है तो जो मोटर कार है, ट्रक है, बस है, मोटरसाइकिल, ये सारे क्या होते हैं, ऑटोमोबाइल्स इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो मोटराइज्ड बोट्स, मोटराइज्ड मतलब उसमें मोटर लगा हुआ है, वैसे boat and ships were used as means of transport on water. तो ये सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं, ठीक है ना। The early years of 1900 saw the development of airplanes. These were later improved to carry passengers and goods. तो फिर से यहाँ गुड्स आ गया कि ये बाद में किस चीज़ के लिए इम्प्रूव हुआ, जिससे कि पैसेंजर्स को कैरी किया जा सके, सामान को ढोया जा सके। Electric trains, monorail, supersonic airplanes and spacecrafts are some of the contributions of twentieth century. अरे भाई, तो उसके बाद ट्वेंटी सेंचुरी भी तो आ गया, और अभी कौन सा चल रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी हमारा चल रहा है। तो देखोगे ट्वेंटी सेंचुरी में ही कितने सारे इन्वेंशंस आ गए, जैसे कि इलेक्ट्रिक ट्रेन्स आ गया, फिर मोनोरेल्स आ गए, फिर सुपरसोनिक एरोप्लेन्स। तो सुपरसोनिक एरोप्लेन्स क्या होते हैं, जो कि सुपरसोनिक स्पीड से चलेगा, ठीक है ना, उसको सुपरसोनिक एयरप्लेन्स कहेंगे, मतलब साउंड के स्पीड से भी ज़्यादा तेज चलेगा, ठीक है ना। एंड स्पेसक्राफ्ट आ गए। तो ये सब ट्वेंटी सेंचुरी के इन्वेंशंस है। तो क्वेश्चन पूछेगा write down the name of some inventions और some mode of transport in twenty century, तो ये सारा नाम तुम लिख सकते हो। In figure 10.1 shows some of the different modes of transport, place them in the correct order from the earliest mode of transport to the most recent. तो तुम इसको अर्लीस्ट सबसे पहले कौन आया होगा, जल्दी से सोच के बताओ। तो अर्लीस्ट मोड ऑफ क्या होगा तुम्हारा, ये हुआ तुम्हारा बुलॉक कार्ट, और उससे फिर न्यू मोड। देखो ये तो बहुत नया लग रहा है, यदि सिर्फ बोट रहेगा तो उसके बाद बोट आ जाएगा, ठीक है। फिर तुम्हारा साइकिल हो गया, फिर तुम्हारा बस हो गया, ट्रेन हो गया, एयरप्लेन हो गया, फिर तुम्हारा बहुत बड़े बड़े जहाज हो गए पानी के। लेकिन यदि बोट्स हैं, सिंपल बोट्स हैं, तो ये भी अर्लीस्ट हैं, यानी कि प्रारंभ के हैं। Are there any of the early mode of transport that are not in use today? नहीं, अभी भी देखोगे कि बुलॉक कार्ट यूज़ हो ही रहा है और फिर तुम्हारा नाव का यूज़ हो ही रहा है, यानी कि अभी भी सारा यूज़ में है। How wide is this desk? How did people know how far they have travelled? Now we are coming to our topics की अब हम लोग कैसे जान पाएंगे कि कोई एक व्यक्ति कितना दूर उसने ट्रैवल किया है। How will you know whether you can walk all the way to your school और whether you will need to take a bus और a rickshaw to reach your school. अब तुमको कैसे पता है, मान लो कि तुमको बहुत दूर जाना है तो क्या तुम पैदल निकल जाते हो? नहीं, तुम शहर में घूमने जाते हो तो बहुत जगह ऐसा है जहाँ पर तुम पैदल निकल जाते हो, यानी बाय फुट निकल जाते हो। बहुत जगह ऐसा है तुम जहाँ रिक्शा से जाते हो, और बहुत जगह ऐसा है जहाँ पर तुम्हें ट्रेन से जाना पड़ेगा या फिर तुमको बस का यूज़ करना पड़ेगा। तो भाई ऐसा कैसे तुम जान पाते हो कि कहाँ किस चीज़ से जाना है? तो वहाँ पर हम लोग डिस्टेंस को देखते हैं। किस चीज़ को देखते हैं बच्चों? डिस्टेंस, यानी कि जिस पॉइंट से तुम्हें जाना है और जिस पॉइंट तक जाना है उनके बीच के, उनका बीच का जो लेंथ होता है, उनका बीच का जो लेंथ होता है, दूरी होता है, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग? डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है ना, डिस्टेंस। और ये डिस्टेंस हम लोग देखेंगे कि यदि मान लो कि तुम्हारा एक किलोमीटर डिस्टेंस है तो तुम पैदल भी निकल जाओगे, यदि दस किलोमीटर के लगभग है तो तुम कुछ कार वगैरह मोटरसाइकिल से निकलोगे, लेकिन यदि एक हज़ार किलोमीटर है तब कैसे जाओगे? तो विया ट्रेन जाओगे, विया ट्रेन या फिर तुम बस से भी जा सकते हो। तो इस प्रकार से वहाँ का रास्ता कैसा है और किस प्रकार से मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट वहाँ पर जा सकता है, तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट का हम लोग यूज़ करते हैं।
कैसे? डिस्टेंस को देख करके और साथ ही वहाँ का जो रोड है वो सारा चीज़ देख करके हम इसे यूज़ करते हैं। When you need to purchase something it is possible for you to walk to a market, to the market. How will you know the answers to these questions? It is often important to know how far a place is. कोई जगह कितनी दूर है उसी को उसका क्या कहते हैं, डिस्टेंस कहते हैं। और यदि तुम्हें ये पता है तो फिर उसके बाद तुम डिसाइड कर सकते हो कि तुम्हें कैसे जाना है। So that we can have an idea how we are going to reach that place. Walk, पैदल चल के, टेक अ बस, बस के द्वारा, ट्रेन के द्वारा, शिप के द्वारा, एयरप्लेन के द्वारा, इवन अ स्पेस क्राफ्ट। तो, तो किसी को यदि चाँद पर जाना है, मार्स पर जाना है, तो क्या ट्रेन और बस से जाएगा या एयरप्लेन से जाएगा? No, he will use an spacecraft. समझ गए? Sometimes there are objects whose length और width we need to know. In Paheli and Boojho's classroom, there are large desks which are to be shared by two students. Paheli and Boojho share one desk but frequently end up ob- objecting that the other is using a larger share of the desk. ठीक है। Now on the teacher's suggestion, they decided to measure the length of the desk. तो तुम देखोगे क्लासरूम है, वहाँ पर कुछ डेस्क लंबे होते हैं, कुछ डेस्क क्या होते हैं, छोटे होते हैं, कुछ मिडिल साइज के भी हो सकते हैं। Make a mark exactly in the middle of it and draw a line to separate the two halves of the desk. यानी कि यदि डेस्क है तो यहाँ बीच में एक आ, कोई मिडिल पॉइंट ले लो और यहाँ पर सेपरेट करो दोनों को बराबर दूरी पर। Both Paheli and Boojho are very fond of playing gilli danda with their friends. तो गिल्ली डंडा तो तुम नाम जानते भी नहीं होगे बच्चों, लेकिन पहले के ज़माने में काफ़ी लोग गिल्ली डंडा खेलते थे। Boojho brought a set of gilli and danda with him. Here is how they try to measure the length of desk using a danda and gilli. The desk seems to be having length equal to two danda lengths and two, uh, lengths of the gilli. तो डंडा देखो, डंडा गिल्ली में एक बड़ा सा डंडा होता है, छोटा सा गिल्ली होता है। तो जब उन्होंने डंडा और गिल्ली दोनों को ले आया और उससे डेस्क का मेजरमेंट करना शुरू कर दिया। The desk seem to be having a length, यानी कि डेस्क का लंबाई कितना था, इक्वल टू दो डंडा के बराबर था, and two lengths of the gilli, यानी दो डंडा के बराबर लेंथ था और दो छोटा छोटा गिल्ली के बराबर क्या था, उसका लेंथ था।
Drawing a line in the middle of the desk leaves each of them happy with a half of the desk equal to danda and gilli in length. After a few days, the marked line gets wiped out. Bujo not uh, now has a new set of gilli and danda as he lost his old one. अब देखो पुराना गिल्ली डंडा वो लोगों ने देखो यहाँ पर क्या किया, इतना बड़ा डेस्क था तो पूरा मिला के दो डंडा था, दो डंडा और दो गिल्ली था, ठीक है, बराबर होगा ये गिल्ली था। तो क्या किया इन्होंने, बोला कि आधा आधा में बैठना है तो एक डंडा और प्लस एक गिल्ली ये बराबर नाप लिया और आधा आधा करके वो लोग बैठ रहे थे यहाँ पर मान लो, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन बाद में ये ये जो लाइन था, लकीर था, वो मिट गया। तो फिर ये गिल्ली डंडा वो खो दिए और बाद में उनके पास लंबा डंडा था और मान लो छोटा गिल्ली था। तो क्या बाद में इस गिल्ली और डंडा से इसको फिर से मेज़र किया जा सकता है? तो आंसर है नहीं। यानी कि ये जो मेजरमेंट के लिए यूज़ कर रहे हैं, जो चीज़ यूज़ कर रहे हैं, वो स्टैंडर्ड चीज़ नहीं है, स्टैंडर्ड चीज़ नहीं है। तो यहाँ पर क्या स्टैंडर्ड होगा? मान लो इसको मीटर में उन्होंने मेज़र किया होता, एक मीटर उनके पास होता, उससे मेज़र किया होता, तो उस मीटर में मेज़र किया होता और मान लो कि इसका लेंथ आया होता दो मीटर, यहाँ से यहाँ कितना मीटर आया होता, दो मीटर, और फिर उन्होंने इसको आधा कर लिया होता तो एक मीटर इधर हो गया और एक मीटर क्या हो गया, इधर हो गया। तो ऑलवेज जब भी मीटर क्या हो गया, एक स्टैंडर्ड यूनिट हो गया, और उस स्टैंडर्ड यूनिट से जब इसका लेंथ मापा जाएगा तो ऑलवेज वो क्या होगा, स्टैंडर्ड आएगा। दुनिया में कहीं भी जब एक मीटर होगा वो बराबर ही होगा, चाहे तुम्हारे घर में एक मीटर नापा जाए, चाहे इंग्लैंड में एक मीटर नापा जाए, वो दोनों बराबर ही होगा। तो स्टैंडर्ड यूनिट की बात यहाँ पर की जा रही है। तो बाद में जब इसका यूज़ उन्होंने अलग गिल्ली डंडा से मेज़र करना शुरू किया तो वो हो ही नहीं रहा था, वो गड़बड़ हो जा रहा था, ठीक है। Hello, now when measured with the new set of gilli and danda, the desk length seems to be about two danda lengths, one gilli length with a small length still left out. मतलब कि वो जो नया गिल्ली डंडा से नापना शुरू किया तो नाप हो ही नहीं पा रहा है। This is less than one gilli length. Now what, तो अब क्या करें? तो भाई वो गड़बड़ है, यानी कि किसी भी चीज़ से किसी को मेज़र कर देना ये गलत है, कोई स्टैंडर्ड यूनिट होना चाहिए। What would you suggest Paheli and Boojho do to measure the length of the whole desk? तो इसके लिए तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, मान लो उसके पास कुछ नहीं तो स्केल तो है ना, स्केल एक स्टैंडर्ड यूनिट है जिसमें सेंटीमीटर बना हुआ है या फिर तुम्हारा इंच बना हुआ है, तो उसका यूज़ करके वो लोग उसको क्या कर सकते थे, मेजर कर सकते थे। और मान लो कि यहाँ से यहाँ तक मान लो कि सौ सेंटीमीटर होता तो पचास पचास दो भागों में बांट लेते, ठीक है ना। तो ये सारा चीज़ क्या है, लेंथ को मेज़र करने के यूनिट से, इसको स्टैंडर्ड यूनिट बोलेंगे हम लोग। Can they use a cricket wicket and bails uh, to measure the length, or do you think that this might create a similar problem? So answer is it will also create the same problem, because these, uh, sticks or these, uh, bells are not the standard things that is used for, uh, uh, taking length. Okay, one thing they could do is to take a small length of a string and mark 2 points on it. This will be a string length. They can measure the width of the desk in string length. How can they use the string to measure distance less than the length of the string? They can fold the string, make into two, या यानी कि 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8 string length. Now perhaps Paheli and Boojho can measure the exact length of the desk using the string. You would say, you would say that they should use the scale in their geometry box and solve this problem. Yes, of course, वो स्केल का यूज कर सकते हैं। और क्या किया गया, यहाँ से यहाँ तक एक तुम, अ, रस्सी को नाप लो और उसमें उसको आधा कर लो तो आधा आधा कर सकते हो, ठीक है ना। तो Boojho has been reading about the way people use to measure distance. अब देखो तो लोग जो हैं वो ऐसे ही उल्टा सीधा करते हैं क्या लेंथ को मेजर करने के लिए? तो आंसर है नहीं। जो लोग हैं वो एकदम, अ, जैसे कि तुम कपड़ा मान लो खरीदने जा रहे हो तो गिल्ली डंडा से कपड़ा मेज़र किया जाता है। जैसे कि तुम मान लो कि, अ, तुम्हारा ही लेंथ को मेज़र करना है कि तुम्हारा हाइट कितना है, तो हाइट को मेज़र करने के लिए गिल्ली डंडा यूज़ करेंगे क्या? नहीं बच्चों, इसमें कुछ स्टैंडर्ड यूनिट हम लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक बकवास लिखा हुआ है, कोई खास चीज़ है नहीं, ये बेवकूफ़ी बनाया जा रहा है तुमको, क्योंकि you already know how we measure our height, you already know how we measure our cloth. तो तुम ये सारा बात जानते ही हो, पता नहीं ऐसा क्यों पढ़ाया जाता है NCERT में, मुझे नहीं समझ में आती। Before such standard scales were made and he has been trying to follow different methods of measuring distances. There are so many occasions when we come across a need to measure lengths and distances. तो तुम तो जानते ही हो कि हजारों बार हमने ऐसे सिचुएशंस आते हैं जब हमको लेंथ का मेजर करना होगा, डिस्टेंस का मेजर करना होगा। तो फिर से मैं देख बता दे रहा हूँ, the tailor needs to measure the length of the cloth to know if if it is enough to stitch a kurta. तो मान लो तुम्हें एक कुर्ता सिलवाना है, मान लो तुम्हें एक शर्ट सिलवाना है, तो उसके लिए जब तुम कपड़ा लेने जाओगे मार्केट में तो वहाँ पर मेज़र करा के लाओगे कि मुझे 1.5 मीटर 2 मीटर कपड़ा चाहिए। उसके बाद जब टेलर के पास जाओगे तो वो भी कपड़े को विभिन्न प्रकार के शेप्स में काटता है, तो वो भी क्या करेगा, उसको मेज़र करके ही काटेगा।
A carpenter needs to measure the height and width of cupboard to know how much wood he would need to make its door. The farmer needs to know the length and breadth or the area of his land to know how much seed he can sow and how much water would be needed for his crops. तो एक जो किसान है, मान लो वो जब खेती कर रहा है तो कितना एरिया में खेती कर रहा है उसके लिए उसको मेज़र कर लेगा। अब उसको सौ मतलब क्या हो गया, बोना, बीज बोना, तो कितना बीज उसको चाहिए वो कैसे पता करेगा, उस एरिया के हिसाब से पता करेगा। यदि छोटा एरिया है तो उस हिसाब से वो बीज खरीद के लाएगा, बड़ा एरिया है तो उस प्रकार से बीज खरीद के लाएगा और उसमें बोएगा, उस हिसाब से उसमें पानी देगा। तो यहाँ तुम देख सकते हो और खुद तुम जानते भी हो कि तुम्हें भी कितना चीज़ मेज़र करना होता है। तो भाई मेज़रमेंट मतलब मापना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लाइफ का, हर एक जगह पे इसका यूज़ है, तुम भी इसको बहुत अच्छे से जान रहे हो। Suppose you are asked how tall you are, तुमको यदि पता करना है कि तुम कितने लंबे हो तो क्या करोगे, अपना लेंथ को तुम मेज़र करोगे, ठीक है, तो ये सारा चीज़ तुम करोगे। अब देखो यहाँ पर देखो, अब देखो how long is this room, how wide is this desk, how far is from Delhi to Lucknow, how far away is the moon from the earth. तो अब जब हम लोग को मेजरमेंट करना है तो कोई ना कोई यूनिट हम लोग को यूज करना होता है। All these questions have one thing in common, they all concern distance between two place. यानी दो जगहों के बीच का जो दूरी होता है, जो लेंथ होता है, बोला जाए लेंथ होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग डिस्टेंस के नाम से जानते हैं। यानी दो पॉइंट्स, मान लो ये एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, तो इन दोनों के बीच का जो लेंथ है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, इसका डिस्टेंस के नाम से जानते हैं। डिस्टेंस को हम लोग बोलते हैं हिंदी में दूरी, लेंथ को क्या बोलते हैं, लंबाई, ठीक है। तो ये सब भी तुम जान लो। अब चलो, the two places may be close enough like the two ends of a table और they may be far apart like Jammu and Kashmir Kanyakumari. तो भाई दो जगह, दो जो बिंदु है इनके बीच का जो लेंथ है वो कम भी हो सकता है, जैसे तुम्हारे पेंसिल का लंबाई हो गया, मेरे टैब का लंबाई हो गया, या फिर टेबल का लंबाई हो गया, तुम्हारे आ, मोबाइल का लंबाई हो गया। लेकिन भाई जम्मू और कन्याकुमारी का बीच का दूरी वो क्या है, बहुत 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 दूर है। तो यहाँ पर यदि जम्मू और कन्याकुमारी के बीच का दूरी को हम लोग को मेज़र करना है तो उस प्रकार के यूनिट का यूज़ करें, यानी किलोमीटर का हम लोग यूज़ करेंगे। लेकिन यदि हम लोगों को या मान लो कि एक डेस्क है, उसकी लंबाई नापना, उसका लंबाई मापना तो उसको किलोमीटर में मेज़र करेंगे क्या? नहीं, उसको हम लोग मीटर में मेज़र कर सकते हैं। यदि एक बैक्टीरिया के लेंथ को मापना है तो बैक्टीरिया के लेंथ को किलोमीटर में मेज़र करेंगे या मीटर में मेज़र करेंगे? नहीं, उसके लिए माइक्रोमीटर का यूज़ किया जाता है। यानी कि अलग अलग चीज़ को मेज़र करने के लिए अलग अलग यूनिट्स का यूज़ करते हैं। कुछ बड़े यूनिट्स होते हैं, कुछ छोटे यूनिट्स होते हैं, उनका यूज़ हम लोग क्या करते हैं, अपनाते हैं। तो यहाँ देख सकते हो एक्टिविटी भी दिखाया है, some measurements, work in group and each of you do this activity one by one using your foot as a unit of length. अरे बार बार यहाँ तो भाई ये पैर, हाथ और गिल्ली डंडा यही सब सिखा रहा है, कोई बात नहीं है, चलो वही सब कर लेना जो कह रहा है कि क्लासरूम का लंबाई कितना है तो दस पैर, जो कह रहा है करो यार, ये दिमाग खराब कर रहा है। इसके बाद बित्ते से लंबाई, तो भाई जम्मू कश्मीर और जम्मू का जम्मू कश्मीर और कन्याकुमारी के बीच का दूरी को बित्ता से तो नापा नहीं जाता है, और हर एक लोग का जो बित्ता वो एक जैसा है क्या, इसलिए ये सब जो है स्टैंडर्ड यूनिट नहीं है, ये बस सिंपल सा बताया गया है। इस तरीके से तुमको मेजर कभी भी करने का जरूरत नहीं है। We see that measurement means the comparison of an unknown quantity, है ना, विथ सम नोन क्वांटिटी। तो मेजरमेंट क्या है? मेजरमेंट का मतलब हो गया कि कुछ ऐसे क्वांटिटी का लंबाई जानना है अननोन चीज़ का किसी नोन चीज़ से। जैसे कि मान लो नोन चीज़ क्या हो गया, मेरा हाथ का ये एक बित्ता हो गया, इससे हम इस डेस्क का डेस्क क्या हो गया अननोन, और हाथ का बित्ता क्या हो गया नोन। तो हाथ का बित्ता से इस डेस्क के बित्ता को ना, डेस्क के लंबाई को मारना, मापना है, बोलेंगे कि चार बित्ता है। तो इस प्रकार से एक नोन चीज से अननोन चीज को हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है। This known fixed quantity is called a unit, और यहाँ पर इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, यूनिट बोलते हैं। तो क्वेश्चन बोलेगा व्हाट इज यूनिट, तो यूनिट क्या है, it is a measuring quantity. ये क्या है, एक फिक्स्ड मेजरिंग क्वांटिटी है जिसके द्वारा किसी चीज को मेजर किया जाएगा। The result of measurement is expressed in two parts, one part is a number, the other part is unit of the measurement. अब देखो, जैसे मान लो मैं बोल रहा हूँ फोर किलोमीटर या फोर मीटर या फोर माइक्रोमीटर, तो ये सब फोर या फिर फोर्टीन लिख दो या फिर फिफ्टीन लिख दो इस तरीके से। तो ये सब क्या है, ये सब न्यूमेरिकल वैल्यू हो गया। और ये जो किलोमीटर है, मीटर है, सेंटीमीटर है, मिलीमीटर है, माइक्रोमीटर है, ये क्या हो गया, यूनिट हो गया।
तो कोई जब भी मेजरमेंट होगा तो दो चीज़ हम लोग यूज़ करेंगे, एक यूनिट हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये होगा तुम्हारा कोई नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नंबर, ठीक है। यही तुम्हारा दो चीज मिलके उसको मेजर करेगा। तो the first part is a number, first part is a number and the second part is a unit, और दूसरा पार्ट क्या है? यूनिट। इस प्रकार से तुम्हारी हाइट क्या हो गई? 5 फीट। क्या है? 5 फीट। तो 5 हो गया नंबर और फीट क्या हो गया उसका यूनिट। तुम्हारे घर से तुम्हारे स्कूल के बीच की दूरी क्या है? 2 किलोमीटर। तो 2 क्या हो गया? एक नंबर हो गया और किलोमीटर क्या हो गया? यूनिट हो गया, ठीक है। In activity, if in activity 1 the length of the room is find to be 12 lengths of your foot, then 12 is the number and foot length. Foot फाटर यूज नहीं करती, माथा खराब करके रखा है। तो फुट और बित्ता और ये सबसे नहीं मेजर करते यार, हम लोग स्टैंडर्ड यूनिट यूज करते हैं, ठीक है ना। दिमाग मत खराब करो अपना। Now study all the measurements recorded in table. तो करो यार। Are all the measurements for the room using everybody's foot equal? Are everybody's measurement by hand, uh, span of the width of the table equal? अरे भैया नहीं है इक्वल, तो काहे ला लिख रहे हैं, दिमाग खराब कर रहे हैं कि हर एक का पैर का जो कदम है उसका लंबाई बराबर है? नहीं है। हर एक का जो हाथ का बित्ता का लंबाई है नहीं, किसी के इतनी छोटे को के बित्ता है, किसी के इतना बड़का को के बित्ता है। तो भाई क्यों माथा चाट रहे हो, हटाओ ये सब बात लिखने का क्या जरूरी था। सीधे सीधे स्टैंडर्ड यूनिट के बारे में बताते, इतना पहले ये उलझाएगा, बेवकूफ़ बनाएगा, माथा चाटेगा, उसके बाद कहीं लिखेगा। हट हटाओ इसको, फालतू माथा चाट रहा है। चलो यहाँ स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरमेंट इसको हम लोग पढ़ते हैं, दिमाग खराब करता है ये बुक। चलो, in ancient times the length of a foot, the width of a finger and the distance of a step were commonly used at different units of measurement. तो भाई लिखा है NCERT में, तो तुम क्या करोगे, क्योंकि क्वेश्चन तो तुमको पूछ ही देगा, तो क्या बोलेगा, हट मैं नहीं जवाब दूंगा, नहीं ना कर सकते हो, क्योंकि 2 मार्क्स तुम्हारे कट जाएंगे। तो भाई प्रणाम करो, माफ़ी मांग लो। और इन्हीं बातों को हम लोग को समझना होगा कि पहले के ज़माने में पूछेगा कि एंशिएंट टाइम्स में कुछ यूनिट्स के नाम बताइए जो कि यूज़ किए जाते थे, तो तुम्हें आंसर दे देना क्या कि लंबाई, पैर का लंबाई या फिंगर का विड्थ मतलब लंबाई, ठीक है। ये सारा कुछ कॉमन चीज़ था जिसको हम लोग यूज करते थे, लेकिन अब तो भाई एकदम नहीं यूज कर सकते हैं। The people of the Indus Valley civilization must have used very good measurements of length because we see evidence of excavations of perfectly geometric construction. तो एक्सकैवेशन मतलब खुदाई में सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सुना है ना, कि इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता में जब खुदाई हुआ तो वहाँ जो कंस्ट्रक्शन देखे गए वो जियोमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन थे, जो बताते हैं कि वहाँ बित्ता और पैर से नहीं नापा जाता था, बल्कि एक बहुत अच्छा यूनिट यूज़ किया जाता होगा। A cubit as the length from the elbow to the finger tip was used in ancient Egypt. ठीक है, क्यूबिट कह रहा है, ठीक है ना, इसको ऐसे स्पेल कर लो और मतलब प्रोनाउंस कर लो, क्यूबिट कह रहा है। तो वो क्या बोल रहा है, एल्बो से फिंगर टिप तक का लेंथ को यूज किया जाता था इजिप्ट में। Was also accepted as a unit of length in other parts of the world. तो ये पहले याद यूज होता था एंशिएंट टाइम में, इसको तुम याद कर सकते हो एक चीज़ को, ठीक है ना, सकते हो। People also use the foot as a unit of length in different parts of the world. तो तुमने फुट का नाम जरूर सुना होगा, एक फुट, दो फुट। तो ये जो फुट है इसको डिफरेंट वर्ल्ड में डिफरेंट पार्ट्स में अलग-अलग जगहों पर इसको लेंथ के यूनिट के रूप में यूज किया जाता था। The length of the foot used varied slightly from region to region, लेकिन ये थोड़ा वेरी करता था। फुट जो है किसी के लिए इतना बड़ा एक फुट है तो किसी के लिए इतना बड़ा एक फुट है, ठीक है ना। तो चलो अब आगे देखते हैं। People measured a yard of cloth by the distance between the end of the outstretched arm and their chin. तो देखोगे कि बहुत सारे लोग यार्ड ऑफ यार्ड का यूज करते थे किस चीज़ के रूप में, यूनिट के रूप में। और ये यार्ड कितना होता था, तो आउट स्ट्रेच्ड आर्म यानी कि हाथ को फैला दिया जाए और जो ठुड्डी है उसके बीच का जो दूरी है उसी को एक यार्ड मान के चलते थे। The Romans measured with their pace और स्टेप्स, तो वे पेस और स्टेप्स का यूज करते थे। तो ये सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जिसको क्या कर सकते हो तुम, याद कर सकते हो। अब यदि इंडिया की बात करें, एंशिएंट इंडिया यानी प्राचीन भारत में small length measurement used were an अंगुल, यानी आज भी देखोगे कि बहुत सारे लोग एक अंगुल, दो अंगुल, चार अंगुल, अंगुली को बोलते हैं, यानी फिंगर्स का यूज करते हैं, या फिर मुट्ठी का यूज करते हैं। मुट्ठी को इंग्लिश में फिस्ट बोलते हैं, इसका यूज करके मेजरमेंट करते हैं। Even today we can see flower sellers using their forearm, यानी फ्लावर सेलर जो होते हैं वो अपने फोर आर्म मतलब क्या होता है, अपने हाथ का यूज करते हैं एक यूनिट के रूप में, किस चीज़ के लिए, गार्लैंड्स के लेंथ को नापने के लिए। अब गार्लैंड्स क्या होता है, जो माला होता है ना बच्चों, इस तरीके से फूलों का, उसी को बोलते हैं गार्लैंड, ठीक है। Uh, in many times, towns of India. Many such body parts continue to be in use as unit of length when convenient.
ठीक है ना। तो इस प्रकार से देख सकते हो कि बहुत बॉडी पार्ट्स का यूज किया जाता है यूनिट के रूप में। लेकिन तुम ही बताओ बच्चों कि क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है। हर एक चीज़ को इस तरीके से हम लोग एक अंदाज के रूप में भले ले, ले सकते हैं हम लोग, लेकिन ये उतना, अ, बॉडी पार्ट्स का यूज़ करना वो सही नहीं है हर एक चीज़ के लिए। However, everyone's body parts could be of slightly different size. अब किसी का हाथ लंबा होगा तो किसी का छोटा भी होगा, तो इसमें नुकसान तो तुम्हारा ही है। This must have caused confusion in measurement. तो भाई एकदम सही बात है कि ये मेजरमेंट का यूनिट नहीं हो सकता, एकदम क्लियर बात सुन लो। In 1790 the French created a standard unit of measurement called the metric system. तो यहाँ से तुम्हारा क्वेश्चन आएगा कि कब, तो 1970 में किसने, तो फ्रेंच ने क्या बनाया, तो they created standard unit for measure of measurement, standard unit बनाया, उसी को क्या कहा, मेट्रिक सिस्टम कहा। तो what is metric system? It is a standard unit of measurement formed by French, okay, in 1790। तो ये सब बातें तुम्हें याद रखना है। For the sake of uniformity, uniformity मतलब क्या है कि वर्ल्ड के सभी हिस्से में एक जैसा मान रहे, जैसे एक मीटर इंडिया में जितना होता है उतना ही एक मीटर अमेरिका में भी हो, और इंडिया के हर एक भाग में भी एक मीटर उतना ही बड़ा हो, तब उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक स्टैंडर्ड यूनिट मान सकते हैं। Scientists all over the world have accepted a set of standard units of measurement. तो साइंटिस्ट लोगों ने इसलिए एक स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरमेंट को एक्सेप्ट किया, जिससे कि पूरे वर्ल्ड के विभिन्न भागों में जो, अ, उटपटांग हम लोग बोल रहे हैं, जो मेजरमेंट के लिए चीज़ों को यूज किया जाता है, हाथ पैर को यूज किया जाता है, उससे बचा जा सके। The system of units now used is known as the international system of unit, यानी कि एस आई यूनिट क्या है, the international system of unit, S I unit. तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है तुम्हारा, एस आई यूनिट क्या है, stand international system of unit. कोई दिक्कत? द एसआई यूनिट, अब एसआई यूनिट देखोगे कि अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग है, तो हम लोग आगे देखेंगे। जैसे हम लोग यदि समय की बात करें, यदि टाइम की बात करें, तो उसका एसआई यूनिट सेकेंड होगा, ठीक है। यदि हम लोग दूरी की बात करें, डिस्टेंस की बात करें, तो एसआई यूनिट क्या होता है, मीटर होता है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, तो यही एसआई यूनिट है, स्टैंडर्ड यूनिट है, और भी बहुत सारे स्टैंडर्ड यूनिट को पढ़ोगे आगे तो इनको तुम्हें याद करना होगा। जैसे मान लो कि वजन के लिए हम लोग करेंगे तो उसका क्या है, केजी हो जाएगा, ठीक है ना।
The SI unit of length is a metre. तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया कि एसआई यूनिट लेंथ का क्या है, मीटर है। अब ध्यान से सुनो, लेंथ को हम लोग अलग-अलग चीज़ों से माप सकते हैं, जैसे सेंटीमीटर में भी माप सकते हैं, मीटर में भी माप सकते हैं, मिलीमीटर में भी माप सकते हैं, माप सकते हैं ना, बिल्कुल। लेकिन यदि तुमसे एग्जाम में पूछे what is the standard unit, यानी कि एसआई यूनिट पूछेगा, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यूनिट है, तो उसका आंसर क्या है, मीटर। सिर्फ और सिर्फ तुम्हें मीटर लिखना होगा। यदि तुमने किलोमीटर लिख दिया तो आंसर गलत, यदि तुमने सेंटीमीटर लिख दिया तो आंसर गलत। Okay, a metre scale is shown in figure 10.6, नीचे दिया गया है, also shown in the 15 centimetre scale in your geometry box. Each metre is divided into 100 equal divisions called centimetre. ये तो तुम जानते हो कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, तो 100 सेंटीमीटर होता है। तो ये तो तुम भी जानते हो कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, 100 सेंटीमीटर होता है। बच्चों एकदम याद कर लेना है अभी। इसी के साथ देखोगे कि यदि एक सेंटीमीटर हम लोग देखेंगे तो उसमें 10 मिलीमीटर होता है। तो ये दोनों बात एकदम रट लो अभी ही एकदम। For measuring large distance metre is not a convenient unit. अब देखो लार्ज डिस्टेंस यूज करना है, जैसे मान लो तुमको एक जगह से बहुत काफ़ी दूर जगह दूसरे जगह जाना है, तो भाई वहाँ पर किलोमीटर यूज़ करोगे, लेकिन ये एसआई यूनिट नहीं है, ये बात याद रखना, मैंने बता दिया। तो तुमसे मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, बताओ क्या सेंटीमीटर एसआई यूनिट है लेंथ का? नो सर। क्या मिलीमीटर है? नो सर। क्या किलोमीटर है? नो सर। तो क्या है बच्चों? मीटर है। याद रखना ये सारा बात, ठीक है। We define a large unit of length, it is called kilometer. तो ये तो तुम भी जानते हो बच्चों कि किलोमीटर में हम लोग लार्ज डिस्टेंस को मेजर करते हैं। जैसे एक किलोमीटर अब कितना हो गया, 1000 मीटर। ये सब बात याद रखना, एकदम पीबीआई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एकदम। इसको क्या करना है, याद कर लेना है, एकदम मोस्ट वीवीआई कर सकते हो इसको। Now we can repeat all our measurement activities using a standard scale and measure in SI units. Before we do that, we do need to know the correct way of measuring lengths and distances. तो चलो करेक्ट मेजरमेंट ऑफ लेंथ, चलो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। In our daily life we use various types of measuring devices. We use a meter scale, For measuring length a tailor uses a tape whereas a cloth merchant uses a meter rod. तो तुमसे क्वेश्चन पूछेगा कि बताइए बच्चा लोग कि जो हम लोग, अ, मेजरिंग डिवाइस डेली यूज में, अ, करते हैं तो हम लोग कौन सा यूज़ करते हैं, मीटर स्केल को यूज़ करते हैं। यदि टेलर की बात की जाए, जो टेलर कपड़ा सिलता है वो क्या यूज़ करेगा, वो टेप यूज़ करता है, तुमने देखा भी होगा। और जो, अ, ज़मीन को मेज़र करते हैं वो क्या करते हैं, बड़े बड़े टेप का यूज करते हैं, जो तुमने देखा होगा मिस्त्री लोग यूज़ करते हैं। और यदि हम लोग बात करें क्लोथ मर्चेंट की, यानी कि कपड़े के दुकानदार की, जो कि कपड़ा बेचता है, तो वो रॉड वाला मीटर यूज़ करता है, उसके पास रॉड रहता है। For measuring the length of an object you must choose a suitable device. यानी कि अब हम लोग टेलर जो है वह क्या करेगा, रॉड को यूज़ करेगा, तो काम चलेगा क्या, नहीं चलेगा। और तुम क्या करोगे, तुम टेप ले जा करके इस क्लासरूम में मेजर करोगे तो तुम्हारा काम चलेगा नहीं। यानी कि सबको सूटेबल डिवाइस चाहिए मेजर करने के लिए। You cannot measure the girth of a tree or the size of your chest using a meter scale. ठीक है, गर्थ मतलब क्या होता है, मोटाई। तो पेड़ की मोटाई को मेजर करने के लिए मान लो कि तुम रॉड वाला स्केल यूज करोगे तो होगा नहीं ना होगा। अपने चेस्ट का जो चौड़ाई है उसको मापने के लिए रॉड मीटर का यूज करोगे तो होगा नहीं, उसके लिए तुम्हें टेप का यूज करना पड़ेगा। Uh, for instance, measuring tape is more suitable for this. तो यहाँ से क्वेश्चन आता है कि which type of measuring device will we use for measuring our chest or girth of a tree? तो आंसर करना है, you will have to answer tape. Tape का यूज करेंगे भाई, ठीक है। For a small measurement such as the length of your pencil, you can use a 15 centimeter scale. Okay, बहुत आसान है, from your geometry box. In taking measurement of a length, we need to take care of the following. 1. Place the scale in contact with the object along its length as shown in figure. तो ये भाई तो मेजर करना, ये तो आसान सा चीज़ है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो बड़ा, अ, विचित्र बात है कि तुम्हें सीखना पड़े। अरे भाई जिसका लंबाई चौड़ाई मापना है उसका क्या है, और उसे सटा करके ऐसे रखो। तो यहाँ पर देख सकते हो ये लगभग कितना है, 13 सेंटीमीटर का है, है ना, यही बात है। In some scales the ends may be broken. You may not be able to see the zero mark clearly. In such cases you should avoid, है ना, you should avoid Taking measurements from the zero, तो तुम उसको बाद में से उसको आगे से स्केल को मार्क को करो, ठीक है, एक सेंटीमीटर से करो तो आसानी से तुम कर सकते हो। You can use any other full mark of the scale से 1 centimetre. Then you must subtract the reading of this mark from the reading. तो ये मैं, मुझे पढ़ाने वाला चीज़ नहीं है बच्चा लोग, ये तो तुम खुद ही मेज़र करते ही होगे यार, नहीं आता है तो अपने सर से पूछ लो, ठीक है, ये क्या बेकार पढ़ाना। चलो तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। एक्टिविटी भी कुछ खास नहीं है, ये उस तरीके से मेजर मेजर दिमाग ख़राब करके रखा है इसने। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब चलो यहाँ बढ़ते हैं, ठीक है, हम्म, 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 चलो यहाँ measuring the length of a curved line. अब एक कर्व्ड लाइन को कैसे मेजर करेंगे? We can not measure the length of a curved line directly by using a meter, meter scale. We can use a thread to measure the length of a curved line. तो यहाँ पर यदि कोई कर्व्ड लाइन है, देखो यदि ये कर्व्ड लाइन है तो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, एक धागे का यूज करेंगे और इस धागे से इस कर्व लाइन को क्या कर लो, मेजर कर लो, और फिर इस धागे का मेजरमेंट कर लेंगे अपना स्केल से, बस हो जाएगा। इतना सिंपल सा तो चीज़ है, ठीक है। We see that we need a lot of care to ensure that we are measuring distances and lengths correctly, and we need some standard units and devices with which we measure these distances and can convey our results to others. Now the question arises and I will ask a question to you. मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि बताओ मेजरमेंट के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत है। तो सबसे पहला है वी नीड स्टैंडर्ड यूनिट। हम लोग को एक स्टैंडर्ड यूनिट चाहिए मीटर में या फिर सेंटीमीटर में, तुम उसको मेज़र करो, किलोमीटर में मेज़र करो। और उसके बाद डिवाइसेस, दो चीज़ हम लोगों को चाहिए जिसमें हम लोग मेज़र कर सकते हैं, ठीक है ना। मूविंग थिंग्स अराउंड अस, तो अब हम लोग देखेंगे think of some objects you have seen recently, list them in table 10.4. These may include a school bag, a mosquito, a table, people sitting on chairs or people moving about. The list may also have a butterfly, a dog, a cow, your hands, a small baby, a fish in water, a house, a factory, a piece of stone, a horse, a ball, a bat, a moving train, a sewing machine. तो तुम समझ रहे हो ना ये सारा जो मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ। A wall clock और the hands of a clock. Make your list as large as you can. Which of these are moving, which are at rest. तो अब तुमको समझना है, यहाँ पर जैसे मैंने बहुत सारी चीज़ों का नाम लिया, जैसे objects at rest and objects in motion. अब हम लोग को देखना है कि कौन सा चीज़ motion कर रहा है, मूव कर रहा है और कौन सा चीज़ रेस्ट में है। तो अब देखो motion मतलब क्या होगा ये समझो। जब कोई ऑब्जेक्ट समय के साथ अपना स्थान को परिवर्तन करता है, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाता है, तो उसी को कहते हैं उसको कि motion में है। जैसे मान लो कि ए से बी पर एक यहाँ पर कार खड़ी थी पहले, ठीक है, ये दस बजकर दस मिनट पर यहाँ खड़ा था और जब हम लोगों ने देखा कि दस बजकर एक मिनट हुआ है तो ये कार आगे की ओर आ गई है, तो हम लोग बोलेंगे इसमें motion हो रहा है, यानी कि समय के साथ ये स्थान को परिवर्तन कर रहा है, एक स्थान से दूसरे जगह जा रहा है, तो हम लोग बोलेंगे ये क्या कार क्या है बच्चों, motion में है, यानी मूव कर रहा है। लेकिन मान लो कि ये कार जो है पोजीशन ए पर है दस बज के दस मिनट पर, और फिर दस बज के ग्यारह मिनट पर भी है, दस बज के बारह मिनट पर भी यहीं पर है, जहाँ था वहीं है, यानी ये समय के साथ अपना स्थान परिवर्तन नहीं कर रहा है, जहाँ था वहीं है, तो हम लोग बोलेंगे कि ये किस चीज़ में है, रेस्ट में है। तो जब कोई ऑब्जेक्ट समय के साथ अपना पोजीशन को चेंज करता है, वर्ड याद रखो पोजीशन, पोजीशन मतलब पहले यहाँ था, अभी यहाँ है, फिर यहाँ है, फिर यहाँ है, फिर यहाँ है। मान लो पोजीशन ये अपना चेंज कर रहा है, पहले ए पर था, फिर बी पर आया, फिर सी पर, फिर डी पर, फिर ई पर, इस तरीके से वो बदल रहा है अपने स्थान को, पोजीशन को वर्ड यूज करना है position. Then we'll say it is in motion. ये किस चीज़ में है, motion में है। जैसे कि एक पक्षी है, फ्लाइंग बर्ड, वो motion में है। Second sandal of the clock, जो एक क्लॉक है उसका सेकंड वाला हैंड, मिनट वाला हैंड, वो घूम रहा है, तो वो क्या बोलेंगे कि वो motion में है। चलती हुई कार, चलती हुई बस क्या है, motion में है। उड़ता हुआ मक्खी, उड़ता हुआ मच्छर, चलती हुई चींटी क्या है, motion में है। लेकिन एक पेड़ क्या है बच्चों, वो रेस्ट में है। एक टेबल क्या है, रेस्ट में है। एक हाउस क्या है, रेस्ट में है। एक घड़ी जो दीवार पर टंगी हुई है वो क्या है, रेस्ट में है। तुम अभी बैठे हुए हो तो तुम क्या में हो, रेस्ट में हो। समझ रहे हो? ओके, तो अब चलो यहाँ देखते हैं आगे। How did you decide whether an object is in motion और एट रेस्ट? तो मैंने बताया कि जब कोई ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन, पोजीशन चेंज करता है, टाइम जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे अपना पोजीशन चेंज करता है, तो बोलते हैं कि वो motion में है। गति कहते हैं हिंदी में, क्या बोलते हैं, गति में है। ठीक है, motion मतलब गति। और यदि वो पोजीशन चेंज नहीं करता, then we say that it is at rest. Rest मतलब क्या है कि वो स्थिर है। क्या है, स्थिर है, गति नहीं कर रहा है।
You might have noticed that the bird is not at the same pace after some time. यानी बर्ड क्या है यार, बर्ड मतलब चिड़िया, क्या वो एक प्लेस में रहता है, सेम प्लेस या पेस नहीं प्लेस बोल रहे हैं, प्लेस आफ्टर सम टाइम, तो वह उड़ रही है, यानी वो क्या गति में है। While the table is at same place, यानी कि वो अपना जगह जहाँ था वहीं है। On the basis you may have decided whether an object is at rest or in motion. When it does not change its place, it is at rest, and when it place changes its place, it is in motion. Let's look at the motion of an ant closely. Select a place where you find ants. जाओ और ants जहाँ पर है वहाँ खोजो, लेकिन उसको टच मत करना, काट लेगी। Spread a large sheet of white paper on the ground and keep a little sugar on it. Ants are likely to be attracted to the sugar. Ants मतलब चींटियों को चीनी दो। Sugar and you will find many ants crawling on the sheet of paper soon. तो तुम देखोगे कि बहुत सारे ants वहाँ पर crawl करते आएंगे, मतलब वो रेंगते हुए आ जाएंगे। For any one ant, try and make a small mark with a pencil near its position. तो देखो पोजीशन वर्ड आ गया ना, यानी कि ये बोल रहा है कि वो जो एंट है वो अपना पोजीशन लगातार समय के साथ बदलता जाएगा। और इस प्रकार से तुम देखोगे कि ये देखो इस एंट को हम लोगों ने पकड़ लिया, तो देखोगे कि यहाँ मान लो ए पोजीशन था, फिर बी पर आ गया, फिर सी पर, फिर डी पर, तो इसका मतलब है it is changing its position and that's why it is moving and it is in motion. Each point you have marked shows where the ant moved to in intervals of a few seconds. Motion seems to be some kind of a change in the position of an object with time. तो यह टाइम वर्ड यूज करना जरूरी है, पोजीशन वर्ड यूज करना जरूरी है। तो what is motion? When any object changes its position uh, with time, ठीक है, when an object when an object when an object change its changes its position with time, it is called in motion. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, motion. तो तुमको क्या क्या वर्ड याद करना है, पोजीशन वर्ड एकदम बार बार मैं बता रहा हूँ, पोजीशन वर्ड याद करना है, विथ टाइम वर्ड को याद करना है। ऑब्जेक्ट तो तुम्हें पता ही है, कोई वस्तु जो समय के साथ अपना स्थान को बदल रहा हो उसे क्या कहते हैं, motion.
In activity 5, where did you place objects like a clock, a sewing machine or an electric fan in your grouping of objects? तो हम लोगों ने क्लॉक, यदि घड़ी है टंगा हुआ है, वाल घड़ी है, तो हम लोग बोले कि ये रेस्ट में है। यदि घड़ी का सुई की बात करें तो वो motion में है। सीविंग मशीन यदि ऐसे पड़ा हुआ है तो बोलेंगे रेस्ट में है, लेकिन ये चलाया जा रहा है तो ये motion में है। इलेक्ट्रिक फैन का स्विच ऑन है तो motion में है, स्विच ऑफ है तो रेस्ट में है। Are these objects moving from one place to other? No. Do you notice movement in any of their parts? तो देखो अब फैन की यदि बात करें तो एक जगह से दूसरे जगह तो नहीं चल रहा है, लेकिन इसका जो फैन का जो इस तरीके से जो डायना है वो तो देखो एक अपना पोजीशन चेंज कर रहा है। डायना यहाँ था, इधर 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 ये घूमेगा, यानी डायना जो है इसका डायना वो तो पोजीशन को चेंज कर रहा है ना। इस तरीके से जो क्लॉक है इसका जो सुई है मिनट का या सेकंड का वो चेंज करेगा, ठीक है। इस प्रकार से सीविंग मशीन है उसका सुई ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा। तो इस प्रकार से देखो उसके पार्ट्स में क्या हो रहा है, वहाँ पर motion हो रहा है। The blades of the fan, तो डायना को ही क्या करते हैं, ब्लेड्स ऑफ फैन और the hands of clock, how are they moving. तो यहाँ पर ध्यान दोगे कि जो फैन का ब्लेड है वो सर्कुलर motion कर रहा है, hands of clock circular motion कर रहा है, ये बात ध्यान देना। अब सर्कुलर motion क्या है, जो कि इस तरीके से गोल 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 घूमेगा ना, तो उसको बोलेंगे सर्कल में जो घूमेगा उसी से क्या वर्ड याद करेंगे, circular motion. In their movement similar to that of an ant और अ ट्रेन, इज देयर मूवमेंट, मतलब क्या उसका जो मूवमेंट था एंट की तरह या ट्रेन की तरह है, तो आंसर है नहीं, ये डिफरेंट काइंड का motion है। यानी कि अब हम लोग को पढ़ना पड़ेगा टाइप्स ऑफ motion. Motion भी अलग-अलग प्रकार का होगा। You may have observed the motion of a vehicle on a straight road, march past of soldiers in parade or the falling of a stone. What kind of motion in this is this? तो यहाँ पर देखोगे, तुम देखोगे कि ये जो व्हीकल्स हैं वो रोड पर चल रहे हैं, या सोल्जर्स रोड पर मार्च पास्ट कर रहे हैं, या फिर देखोगे कि एक स्टोन को यहाँ पर छोड़ा तो वो सीधे ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है। तो ये सारे इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इस प्रकार के motion को क्या कहते हैं, ये यहाँ पूछ रहा है। Sprinters in a 100 meter race also move along a straight track. Can you think of more such examples from your surroundings? तो यहाँ सीधी रेखा में, एक रेखा में ये देखोगे कि ये सारा motion हो रहा है, और बहुत सारे एग्जाम्पल और भी देख सकते हो तुम। In all these examples we see that objects move along a straight line. ठीक है, तो यहाँ पर सारा जो motion है इसमें हम लोगों ने देखा कि ये जो सारे ऑब्जेक्ट्स हैं स्ट्रेट लाइन में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। This type of motion is called rectilinear motion. तो जो वर्ड यहाँ पर दिया हुआ है उसी को हम लोग बोलेंगे, इसको लीनियर motion कहते हैं बच्चों। बेसिकली इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीनियर motion. लेकिन यहाँ पर वर्ड है रेक्टिलीनियर, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये पूरा वर्ड याद रखो। तो what is linear motion? When any objects move along a straight line, जब कोई ऑब्जेक्ट सीधी रेखा में चलती है तो उसे ही क्या कहते हैं, लीनियर motion या फिर रेक्टिलीनियर। जो वर्ड याद दिया है वही याद कर लो। तो what is rectilinear motion, again I am asking. तो the answer is when any object move along a straight line. The word you have to memorize, along a straight line, along a straight line, along a straight line, मतलब सीधी रेखा में चल रही है। Along a straight line, along a straight line मतलब जब सीधी रेखा में चल रही है, then it is called as rectilinear motion. Okay, now देख सकते हो ये दूसरे प्रकार का motion यहाँ। तो यहाँ देखो, take a stone, tie a thread, एक स्टोन ले लो, ऐसे टाई कर लो थ्रेड और इसको गोल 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 इस तरीके से घुमाओ। तो ये क्या है, ये सर्कुलर पाथ में चल रहा है and this type of motion is circular motion. In this motion the distance of the stone from your hands remains the same. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन you have to answer what is circular motion, then you have to say when objects move along circular path, when any object moves along circular path, circular path, it is called as circular motion. कितना आसान है बच्चों। What is circular motion? When any objects, object move along या moves along a straight line, uh, sorry, uh, circular path, it is called as circular motion. तो तुम्हें क्या याद करना है, बस दो, एक स्ट्रेट लाइन है तो रेक्टिलीनियर, यदि सर्कुलर पाथ है तो सर्कुलर motion. ऐसे ही तो याद किया जाता है, इतना आसान है। तो बताओ अब ये जो motion है वो क्या है, सर्कुलर motion है। यहाँ पर ये जो motion है वो क्या है, सर्कुलर motion है। गेटिंग ऑल दिस थिंग्स बच्चों, the motion of a point marked on the blade of an electric fan or the hands of a clock are example of circular motion. Now you will have to answer the examples of circular motion. तो tie a stone and tie a stone, इसको एक stone को tie करना है and move it, then it is a example of circular motion. Rotation of fan blade, it is an example of circular motion. In the same way, the, uh, rotation of a Anything that rotates along a circular path, it is a circular motion. Okay, the electric fan or the clock by themselves are not moving from one place to another, but the blades, blades are moving now. So blades are moving, so this is an example of motion, है ना। Fan rotates and so do the hands of clock. If we mark a point anywhere on the blades of a fan or in hands of a clock, the distance for point from the center of the fan or the clock will remain the same as the they rotate. That's why it is also example of circular motion. Now in some cases the object repeats its motion after some time. यहाँ पर देखो, this type of motion is called periodic motion. तो पीरियोडिक motion क्या होता है बच्चों? जैसे कि देखो यहाँ पर ये जो तुम्हारा बॉब है ये कभी यहाँ जाएगा, फिर वापस, फिर यहाँ, फिर वापस, फिर यहाँ, फिर वापस, फिर यहाँ, फिर वापस, फिर यहाँ, फिर वापस, फिर यहाँ। इस प्रकार से ये जो बॉब का मूवमेंट हो गया वह किस चीज़ का एग्जाम्पल हो जाएगा? ये बार बार रिपीट कर रहा है, इसलिए ये एग्जाम्पल है तुम्हारा पीरियोडिक motion का। तो what is periodic motion? तो when an object, when an object repeats its motion after some time, यदि कोई ऑब्जेक्ट कुछ समय के बाद अपना जो motion है उसको रिपीट करता है, this type of motion is called periodic motion. इस टाइप के motion को पीरियोडिक motion कहते हैं। Take the stone tied with a string that you use in activity 7। अब जो तुमने एक्टिविटी 7 में पत्थर को लिया था उसको ऐसे पकड़ लो और इसको हिलाओ, टॉय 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 टॉय, तो देखोगे कि ये क्या है, ये भी पीरियोडिक motion को दिखाएगा। Hold the string in your hand and let the stone hand from hang from it. Hang मतलब लटका दो। This is a pendulum, यही पेंडुलम बन गया। Pull the stone to one side, मतलब इसको इधर खींच लो फिर छोड़ दो, तो इसे टॉय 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 घूमेगा। तो that is also an example of yes periodic motion. A branch of a tree moving to and fro, तो यहाँ पर वर्ड अब आ गया to and fro. To and fro मतलब क्या हो गया, आगे पीछे आगे पीछे। जैसे एक बिंदु है, इसका आगे इधर आया फिर इधर आया, तो इस बिंदु के आगे पीछे आगे पीछे ऐसे motion होगा, तो उसी को कहते हैं टू एंड फ्रो motion, ठीक है ना। तो जब स्विंग मतलब झू-, झूला होता है, तो इस तरीके से मान लो ये झूला, ये मान लो कि ये डाली है तुम्हारा, ठीक है, इस डाली पे से झूला लग गया है। अब झूला पर बच्चा झूलेगा तो ये टू एंड फ्रो इधर आएगा पीछे जाएगा, इधर आएगा पीछे जाएगा। तो इस प्रकार से टू एंड फ्रो motion भी क्या है, ये भी है periodic motion. Strings of guitar और the membrane of drum tabla Being played are all example of periodic motion. ये सारे पीरियोडिक motion के क्या है एग्जाम्पल। ये देखो आगे पीछे आगे पीछे, तो इस प्रकार से पीरियोडिक motion का क्या है एग्जाम्पल है। ये सारे examples you will have to memorize और रिमेंबर। गेटिंग यू ऑल बच्चों। तो ये तो चैप्टर अब समाप्त होने वाला है। Objects or a part of it repeats its motion after a fixed interval of time. Did you observe a uh, sewing machine as a part of activity 5? You must have observed that the rema-, uh, that it remains at the same location while any point on its wheel moves with a circular motion. Wheel जो है तुमने देखा होगा तब ना इसको जान पाओगे कि जो सीविंग मशीन है उसका जो व्हील होता है वो बड़ा सा व्हील और ऊपर का भी व्हील वो तो सर्कुलर motion करेगा, लेकिन सीविंग मशीन का जो सुई है ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव करेगा, यानी कि वो कैसा motion है, पीरियोडिक motion है। तो ये सारा पूछेगा तुमसे एग्जाम में, examples you will have to answer. Have you observe closely the motion of a ball along the ground? Here the ball is rolling on the ground, rotating as well as moving forward along the ground. Thus the ball undergoes a rectilinear motion as well as rotational motion. अब देखो रोटेशनल motion एक नया बात बता रहा है कि जब कोई रोटेट करेगा, रोल करेगा, तो इसी से रोटेशनल motion आ गया। Can you think of other examples where objects undergo combinations of different type of motion? तो यहाँ पर जो बॉल एक था वो सीधी लाइन में जा रहा था, तो ये घूम भी रहा था और सीधी लाइन में जा भी रहा था, यानी कि ये, अ, रेक्टिलीनियर motion भी कर रहा था और रोटेशनल motion भी कर रहा था। तो कुछ और सोचो यार, तुम तो बहुत तेज हो। We did may, we did many measurements activities and discussed some kinds, uh, some kinds of motion. We saw that motion is changing the position of an object. ये तो हम लोगों ने पढ़ लिया ना। With time, the change in the position, this position can be determined through distance measurements. This allows us to know how fast or slow motion is. The movement of a snail is on ground, a butterfly fi-, mm, uh, fleeting from flower to flower, a river flowing, an aeroplane flying, moon going around the earth, and blood flowing inside our bodies show that there is motion everywhere around us. And that is the end of our chapter. We'll meet you in next chapter. Okay, thank you, thank you बच्चों.